जीना का विलोम क्या हो जाएगा मरना क्या हो जाएगा मरना हम साथ साथ में व्याकरन भी करते हैं जीना का विलोम मरना यहां सुत्रकार्थ क्या था धागा यहां सुगंद सू पलस में गंद अभी आपके उसमें परते नहीं आए हैं उपसर्ग परते आएंगे तो सू आपको तो अलग तो करना वहत आ देखो सू विल्कुल अलग दिखाई दे रहा सू पलस Irma Rebbe अच्छा जो महक अच्छी है वो क्या है सुगंद तो सुगंद का विलोम क्या हो गया दुरगंद, धनी का विलोम धनी क्या होता है अमीर, अमीर गरीब देखो ये आपस में जोड़े होते हैं जीवन, मरन, जीना, मरना जनम, मृतु इस तरह से आप जनम का मरना नहीं लिख सकते, ये जोड़े होते हैं विलोम के, तो धनी का विलोम आप गरीब नहीं कर सकते, धनी का निर्दन होगा, अमीर का गरीब होगा, अमीर का गरीब, इस तरह से जोड़े होते हैं, ये हमेशा प्याग रखना कि कहीं धनी आए और आप गरीब लिख दो, नही धनी निर्दन, अमीर गरीब, जीना मरना, जीवन मृत्यू, ठीक है, अब गले हार, हार के दो आर्थ मैंने क्या बताए, एक प्राजे और दूसरा गले में पहने जाने वाला हार, सुगंद का विलोम क्या हो गया, दुरगंद, यहां काटा किसका परतीक है, दुख का, काटा ह हमेशा कहीं भी आजाए, वो किसका परतीक होता है, दुख का होता है, और फूल जो है सुख का होता है, सके साथ-साथ, इस कवीην में और काफी कोशुन बन सकते हैं, जैसे फूलों का प्रियोग कहां कहां किया जाता है, बच्चों सोच कर बताओ कि, फूल का प्रियोग हम क कहां कहां करते हैं फूल का प्रियोग हम घर को सजाने के लिए स्वेम को सजाने के लिए किसी के कोई महापुरुष या कोई आपका नेता भी नेता मरता है तो हम उसके शौपर डालने के लिए बगवान को चड़ाने के लिए राजाओं के ताज में बहुत जगें जो हम फूल में जाते हैं हम फूल ले कर जाते हैं बगवान को और पित करते हैं बगवान के मुकट पर भी लगाते हैं किसी के मरने पर शौपर भी डालते हैं इसके साथ साथ है फूल अपने साथ बुरा बरताओ करने वाले के लिए कैशा वेवार करता है अब बुरा बरताओ से क्या तो क्या होगा? अगर हम फूल को कुछलते हैं फेकते हैं तो बौतראख तो उसके मया अुछ पर Ha Zeppu साथ अगर हम फूलों में पानी महा ही डालते हैं तो आपके घर में फूल उगेगा ही नहीं फूलों को देखकर एक एनरजी हमारे अंदर आती है, एक मुस्कुराहट हमारे चेहरे पर आती है, एक उत्सा हमारे अंदर बढ़ता है, फूल जो है मुर्जाए हुए मन को भी तरंगित कर देता है, एक जो है हमारे अंदर उत्सा का उमंग का भाव भर देता है, तो अगर हम उनके साथ अच्छा वेवार नहीं करेंगे तो वो क्या है? अपनी महक और सुगंध हमें नहीं देंगे, हमारे आंगन में नहीं पन पेंगे वहाँ पैदा नहीं होंगे इसके साथ साथ फूलों के और भी बहुत सारे फाइदे हैं आप जड़ी बूटियों में भी फूलों का प्रियों करते हो बहुत सारी ऐसी आपकी बिमारिया है जो फूलों से ठीक हो जाती है आयूरवेद में बहुत सारी चीजें जो हैं बताई गई